हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Tanu Classes में। जैसा कि दोस्तों आप लोग यहाँ पर डेट दे सकते हैं दो बारह दो हज़ार बीस, यानी कि आज ही के दिन ये नोटिस जारी की गई है। दोस्तों अगर आप लोगों का नाम Purnea University में फर्स्ट मेरिट लिस्ट या फिर सेकंड मेरिट लिस्ट में नहीं आया है तो दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आपका थर्ड मेरिट लिस्ट कब आएगा, और दोस्तों बात करने वाले हैं आपका कितना Marks होगा कि आपका थर्ड मेरिट लिस्ट में नाम आ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, फिर बात करेंगे दोस्तों आपको क्या सुधार करना होगा। मैं आपको सुधार करके बताऊंगा कि आपको कैसे सुधार करना होगा जिससे आपका थर्ड मेरिट लिस्ट में नाम आ जाए। इसके लिए दोस्तों आपको वीडियो को एंड तक देखना होगा, तभी आपको सारी जानकारी मिलेगी। दोस्तों ये वीडियो फिर से मैं बता दूं, ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उससे पहले दोस्तों आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि Purnea University का कोई छोटी से छोटी नोटिस या फिर बड़ा से बड़ा नोटिस जारी होता है दोस्तों आपको इस चैनल पे सबसे पहले मिलता है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले नोटिस को मैं पढ़ के बताता हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको Marks अपडेट करने के लिए बताऊंगा। थोड़ा सा समय दीजिए दोस्तों। आप यहाँ पर देख सकते हैं सूचना, सभी छात्रों को सूचित किया जाता है कि स्नातक सत्र 2020-21 की प्रथम एवं द्वितीय चयन सूची यानी कि फर्स्ट और सेकंड मेरिट लिस्ट में वैसे छात्र जो नामांकन नहीं करा सके हैं एवं वैसे छात्र जिनका नाम दोनों सूची में नहीं आया है, ठीक है, दोनों सूची यानी कि फर्स्ट मेरिट लिस्ट और सेकंड मेरिट लिस्ट में नहीं, नहीं आया है और आप लोगों का नामांकन भी नहीं हुआ है, उन्हें विश्वविद्यालय द्वारा विश्वविद्यालय पोर्टल purneauniversity dot A C dot in पर सुधार करने का समय दिया जाता है। छात्र अपने आईडी पासवर्ड से लॉगिन कर विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर अपने आवेदन पत्र में सुधार कर सकते हैं। छात्रों को वैसे महाविद्यालय के लिए सुधार करना आवश्यक है जिस महाविद्यालय में उनके चयन के विषय में खाली सीट उपलब्ध हो। कोई भी छात्र कला के प्रायोगिक विषय को तभी ले सकते हैं यदि वो इंटर स्तर पर उस प्रायोगिक विषय में 45% के साथ उत्तीर्ण हो। तो दोस्तों यहाँ पर आपको कह रहा है कला के प्रायोगिक विषय को, ठीक है, आगे देखिए फिर मैं आपको इसको बताता हूँ क्या कह रहा है। इसके लिए दिनांक तीन बारह दो हज़ार बीस से लेकर सात बारह दो हज़ार बीस तक दिया जाता है समय। तो दोस्तों यहाँ पर आपको कह रहा है कि जिस कॉलेज में सीट खाली है, अब अब दोस्तों ये आपको कैसे पता चलेगा उसी को इस वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों जिस कॉलेज में आपका सीट खाली है उसी को Marks अपडेट करना होगा। जैसे मान लेते हैं दोस्तों आपका पाँच कॉलेज है, ठीक है, एक कॉलेज, दो कॉलेज, तीन कॉलेज, चार कॉलेज, पाँच कॉलेज है। तो दोस्तों इन पाँचों कॉलेज में अगर किसी कॉलेज में सीट फुल है तो दोस्तों इस कॉलेज को आपको वहाँ से हटाना होगा और जो नया कॉलेज जिसमें सीट खाली है उसी कॉलेज को फिर से सेलेक्ट करना होगा, उसी को इस वीडियो में बताएंगे। और दोस्तों इसका जो डेट सुधार करने का डेट है तीन बारह दो हज़ार बीस से लेकर सात बारह दो हज़ार बीस तक है, यानी कि मात्र पाँच दिन का समय दिया गया है। तो दोस्तों आपका अब थर्ड मेरिट लिस्ट कब आएगा, तो इसी के आधार पर दोस्तों हम लोग कह सकते हैं, हो सकता है ये डेट सुधार करने का डेट आगे बढ़े। अगर दोस्तों ये सुधार करने का डेट आगे नहीं बढ़ता है तो आप लोगों का थर्ड मेरिट लिस्ट जो है आठ दिसंबर तक जारी कर दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अब आप लोग पूछेंगे कितना Marks तक हो जाएगा सेलेक्ट, तो दोस्तों आप लोग जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं इंटर स्तर पर अगर, अगर आप लोगों का पैंतालीस प्रतिशत के साथ उत्तीर्ण है यानी कि आप लोग पास है तो आप लोगों का थर्ड मेरिट लिस्ट में सेलेक्ट हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, और आप लोग किसी भी कॉलेज में नामांकन कर सकते हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों दो बारह दो हज़ार बीस आज ही के दिन ये न्यूज़ जारी की गई है। ये नोटिस आपका उप कुल सचिव का सिग्नेचर भी है। चलिए दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं आपको Marks कैसे अपडेट करना होगा।
सिंपली दोस्तों अपने फ़ोन में आपको गूगल या फिर क्रोम ओपन करना है और दोस्तों वहाँ पर आपको टाइप करना है Purnia university. Purnia university type करने के बाद दोस्तों आपको सर्च करना है, जिसको जिसको ये प्रोसेस आता है दोस्तों वो आगे बढ़ सकते हैं। मैं सभी के लिए वीडियो बना रहा हूँ, इसलिए वीडियो थोड़ा लंबी हो सकती है। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑफिशियल साइट पर जाना है Purnea University का, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप उस पर क्लिक करते हैं एडमिशन 2020 इसी पे आपको जाना है। इसके लिए मैं बहुत ऑलरेडी बहुत सारा वीडियो बना दिया हूँ। फिर दोस्तों आपको नीचे आना है, सबसे नीचे में न्यू सेक्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको एप्लीकेशन लॉगिन आईडी पर क्लिक करना है। दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों आपको यूजर नेम, पासवर्ड और यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों आपको यहाँ पर कैप्चा फुल करना होगा। जैसा कि दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यूजर नेम, पासवर्ड और यहाँ पर कैप्चा फिलअप कर लिया है। अब दोस्तों आपको सिंपली लॉगिन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक कीजिएगा दोस्तों यहाँ पर आपका नाम आ जाएगा। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर एप्लीकेशन में जाकर के आपको कैसे सुधार करना उसी को इस वीडियो में बताएंगे। सबसे सब, सबसे पहले दोस्तों व्यू मेरिट सिलेक्शन पर क्लिक करते हैं और दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं किसी भी कॉलेज में यहाँ पर सेलेक्ट नहीं बता रहा है। जी हाँ दोस्तों, not select, not select, not select, not select, not select, किसी भी कॉलेज में यहाँ पर दोस्तों सेलेक्ट नहीं बता रहा है। अब दोस्तों आपको क्या करना होगा जिससे आपका नाम हो जाए। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको शुरू में कह रहा था कि इन कॉलेज में जैसे मान लेते हैं S N S Y college में सीट फुल हो चुका है, तो आपको यहाँ पर क्या करना होगा, इन कॉलेज में, इन पांचों कॉलेज में उस कॉलेज को चुनना होगा, इस कॉलेज को हटा करके उस कॉलेज को चुनना होगा जिसमें सीट खाली है। दोस्तों ये आपको कैसे पता लगेगा, तो दोस्तों क्योंकि वीडियो लंबी बन रही है इसके लिए मैं फिर से एक वीडियो बना दूंगा, इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको कैसे पता लगेगा कि किस कॉलेज में कितना सीट खाली है। दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं सुधार करने का डेट तीन से लेकर के सात दिसंबर के बीच रखा गया है। जी हाँ दोस्तों आज दो दिसंबर है, तो दोस्तों जैसे ही सुधार होगा यहाँ पर आपका और एक ऑप्शन आ जाएगा अपडेट यूनिवर्सिटी या फिर अपडेट यूजी Marks. जैसा कि दोस्तों आप लोग यहाँ पर स्क्रीनशॉट पर देख सकते हैं पीजी वालों का जब सुधार करने के लिए आया था तो कुछ इसी प्रकार का ऑप्शन आया था। जी हाँ दोस्तों उसी तरह का आपका भी यहाँ पर ऑप्शन आएगा और उसी ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा यहाँ पर। जैसे कि यहाँ पर व्यू एप्लीकेशन है, व्यू मेरिट सिलेक्शन है, हेल्प है, उसी तरह दोस्तों और एक यहाँ पर ऑप्शन आएगा अपडेट या फिर अपडेट यूजी Marks या फिर अपडेट कॉलेज, इसी तरह का कोई ऑप्शन आएगा। जैसे ही दोस्तों आप उस पर क्लिक करते हैं वहाँ पर दोस्तों आपको सिंपली खुल जाएगा। आपको क्या करने के लिए, जैसे आप एप्लीकेशन भरे थे उसी तरह यहाँ पर दोस्तों कॉलेज कॉलेज सेलेक्ट करने के लिए भरा जाएगा। जी हाँ दोस्तों आप लोग घबराइए मत, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जैसे ही सुधार होगा मैं उसके लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा, आप उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। दोस्तों इस वीडियो में सिर्फ इतना इन्फॉर्मेशन देना था, इसलिए दोस्तों वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों को ताकि वो बहुत ज़्यादा परेशान है उसको पता लग जाए। और दोस्तों ये आपको कितना कन्फ्यूजन जो हो रहा है कि कौन सा कॉलेज ले कौन सा क्या ले, ये सारी प्रॉब्लम आपका कल दूर हो जाएगी। इसलिए दोस्तों आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।